हाय फ्रेंड्स, मैं Dr. Bhaskar Shukla हूँ। मैं वर्तमान में पीएसआरआई हॉस्पिटल में एज ए कंसल्टेंट न्यूरोलॉजिस्ट कार्यरत हूँ। ब्लड प्रेशर, जो बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर है, वो हमारे Brain को कैसे अफेक्ट कर सकता है, आइए जानते हैं इसके बारे में। ब्लड प्रेशर सिर्फ Brain को नहीं, शरीर के कई सारे अंगों को प्रभावित करता है, लेकिन हम आज हम Brain को कैसे प्रभावित करता है इसके बारे में हम जानते हैं। सबसे पहला तो ये है कि अगर हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है और पुअरली कंट्रोल्ड है तो हमारे स्ट्रोक, Brain स्ट्रोक होने का जो रिस्क है वो काफ़ी बढ़ जाता है। तो सबसे पहला तो ये है। दूसरा है कि अगर लंबे समय तक अगर हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं है तो Brain में बहुत सारे चेंजेस ये करता है, जैसे कि Brain एट्रोफी, Brain का जो वॉल्यूम है वो कम हो जाता है, जिसकी वजह से कॉग्निटिव डिक्लाइन हो सकता है। Brain में छोटे-छोटे ब्लीड्स हो जाते हैं, जिसको माइक्रो ब्लीड्स कहते हैं। इससे Brain हैमरेज होने का या कॉग्निटिव डिक्लाइन, भूलने की बीमारी जिसको डिमेंशिया कहते हैं, वो होने का खतरा बढ़ सकता है। उसके अलावा आपने सुना होगा जो Brain की जो सप्लाई करने वाली जो खून की नलियां होती हैं उसमें विकार उत्पन्न हो जाता है, जिसको एन्यूरिज्म कहते हैं। अगर एन्यूरिज्म छोटा सा है तो ब्लड प्रेशर बढ़ने की वजह से उसका आकार बड़ा हो सकता है, उसके फटने की संभावना बढ़ सकती है, तो इससे Brain हैमरेज होने का खतरा बढ़ जाता है। आ, वैसे ब्लड प्रेशर सिर्फ वैसे ब्लड प्रेशर भी बढ़ा हुआ है तो अपने आप भी Brain हैमरेज होने का काफ़ी खतरा होता है। तो हमने देखा कि कितनी सारी समस्याएं हो सकती हैं ब्लड प्रेशर अगर हम कंट्रोल में ना रखें तो। तो ब्लड प्रेशर को बिल्कुल High Blood Pressure को we can not take lightly, we have to take the medicine on time, we have to monitor the blood pressure regularly, और अगेन लाइफस्टाइल चेंजेस से भी ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद मिलती है, जैसे कि वॉकिंग है, eating healthy, restricting extra salt in the diet etcetera. ऐसे कौन से भोज्य पदार्थ हैं, ऐसे कौन से फूड आइटम्स हैं जो कि Brain हेल्थ के लिए बढ़िया हैं, तो आइए जानते हैं ऐसे कौन से पदार्थ हैं। वैसे तो जो हमारा इंडियन ट्रेडिशनल इंडियन डाइट है वो अपने आप में पर्याप्त है अगर हम उसको फॉलो करें तो। जैसे कि फ्रूट्स है, सीजनल फ्रूट्स हैं, जैसे कहते हैं seasonal and regional, it should be locally available, so fruits, salads etcetera. इन सब के चीज़ों के अलावा अगर हम जंक फूड को अवॉइड करते हैं, कोई अगर हमारा एडिक्शन नहीं है, तो अपने आप में ही ये फूड पर्याप्त होता है अगर and if we eat in moderation, अगर हम ओवर ईट ना करें, अगर हम एक्सरसाइज करें एटसेट्रा। बट इसके अलावा भी कुछ ऐसे फूड आइटम्स स्पेशली आइडेंटिफाई किए गए हैं जो कि Brain हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छे हैं, जैसे कि हल्दी, turmeric. Turmeric is very good, it contains antioxidants. Blueberries, blueberries कुछ जो लोग नॉनवेज खाते हैं उनके लिए अगर फैटी फिश, फैटी फिश है, नट्स हैं, एग्स हैं, इस सब में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं जो कि Brain हेल्थ को प्रमोट करते हैं।
इसके अलावा ये कुछ जो इन जिन चीज़ों की बात हुई है, इसके अलावा ये भी इम्पॉर्टेंट है कि हम क्या चीज़ें ना इस्तेमाल करें। एक्सेस अमाउंट ऑफ कोई भी ऐसा सी एन एस स्टिमुलेंट या depressant, excess amount of tea, coffee और टेकिंग अल्कोहल और स्मोकिंग, इन सब चीज़ों को अवॉइड करना भी उतना ही इम्पॉर्टेंट है। तो in a nutshell, yes, there are certain food items like as I mentioned, जैसा कि ब्लूबेरीज हैं, टर्मरिक है, फैटी फिश है, एग है, सो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं, so they are good for brain health and we should consume them on a regular basis. Thank you so much.